हाय फ्रेंड्स मैं doctor Alok Patel from Mission Health Homeopathy. आज हम बात करने वाले हैं COCCUS CACTI. COCCUS CACTI एक होम्योपैथिक मेडिसिन है, जिसका यूज़ तो वाइड रेंज है बट हम इसके बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट जो होता है COCCUS CACTI का, जो प्रैक्टिस में बहुत ही यूज़फुल है और बहुत फ्रिक्वेंटली यूज़ किया जाता है। बट COCCUS CACTI एक लेसर नोन और लेसर यूज़ रेमेडी है, क्योंकि लोग इसका यूज़ नहीं जानते, क्योंकि इसका क्या इम्पोर्टेंस है वो लोगों को पता नहीं होता, इसलिए ये कम यूज़ करी जाती है। पर मैं बताने वाला हूँ आपको क्लिनिकल टिप्स, और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है COCCUS CACTI का, जो उस COCCUS CACTI सिर्फ इसीलिए जानी जाती है। COCCUS CACTI का इम्पैक्ट सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है रेस्पिरेटरी सिस्टम के ऊपर। रेस्पिरेटरी सिस्टम में ये हुपिंग कफ जैसी समस्याओं को पैदा करता है और वो हुपिंग कफ जैसी प्रॉब्लम्स को ठीक भी करता है। तो अभी इस टाइम पे, टुडेज टाइम पे हुपिंग कफ, हुपिंग जो कफ होता है वो देखने को नहीं मिलता, क्योंकि आ, आज के टाइम पे जितने भी चिल्ड्रंस होते हैं वो सब ऑलरेडी को ये हुपिंग कफ के लिए ऑलरेडी वैक्सीनेटेड होते हैं। बट ये हुपिंग कफ, कफ हो या किसी भी तरीके का कफ हो, इसके कुछ कफ्स का कुछ कैरेक्टर है जिसके ऊपर आपको मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करनी है। तो वो कफ्स का कैरेक्टर कैसा, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि आपको वो कफ का सिम्टम यदि आपको मिलता है किसी, किसी भी पेशेंट में, और, और फ्रेंड्स ये जो सिम्टम्स मैं बता रहा हूँ बहुत ही फ्रिक्वेंटली देखने को मिलता है, स्पेशली ये चिल्ड्रंस के लिए बहुत ही स्पेशल मेडिसिन है फॉर कफ्स, पर किसी भी एज ग्रुप में दिया जा सकता है, बट चिल्ड्रंस में मोस्ट कॉमन इसके सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। मैंने बहुत ही बार इस रेमेडी को यूज़ किया है कफ्स के ऊपर, और इस तरीके के मैंने मुंबई में भी बहुत सारे ऐसे केसेस देखे हैं जहां मेरे सीनियर्स, मेरे सर, मेरे टीचर्स, जिन लोगों ने इस मेडिसिन का यूज़ किया है और एक्सीलेंट रिजल्ट पाया है। तो मैं बताना चाहता हूँ आपको इसके क्या-क्या इंपॉर्टेंट सिम्टम होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है इसका म्यूकस मेम्ब्रेन के ऊपर, जो बहुत सारा म्यूकस सिक्रीशन पैदा करता है, जिसमें बहुत ज़्यादा पेशेंट्स को कफ, खांसी होती है। खांसी इतनी ज़्यादा होती है कि पेशेंट्स को वॉमिटिंग हो जाती है, और वो वॉमिटिंग का जो डिस्चार्जेस होगा वो बहुत ही पिक्यूलियर होता है, जिसमें रोपी स्ट्रिंजी चिपकने वाला डिस्चार्ज होता है, इजीली वॉश नहीं होता। तो जो, जो ये जो डिस्चार्ज है, ये इस तरीके का discharge cough ends into the vomiting है ना, ये एक पिक्यूलियर लाइन है COCCUS CACTI के ऊपर।
और फ्रेंड्स आपने ये भी देखा होगा कि ये जो कफ्स एंड्स इनटू वॉमिटिंग बहुत सारी वॉमिटिंग बहुत सारी रेमेडीज़ में है। बट अब इसके साथ में यदि रोपी स्ट्रिंजी डिस्चार्ज है तो वो बहुत ही कैरेक्टरफुल सिम्टम बन जाता है COCCUS CACTI का। अब यहाँ पे कालीबाई भी एक ऐसी मेडिसिन है, होम्योपैथिक मेडिसिन है जिस, जिसमें इस तरीके का डिस्चार्ज मिलता है। बट यदि, लेकिन उसमें रोपी स्ट्रिंजी डिस्चार्ज, किसी भी तरीके का डिस्चार्ज हो कालीबाई क्रोम का, रोपी स्ट्रिंजी डिस्चार्ज, चाहे नोज से निकले या थ्रोट से निकले, चाहे सलाई सलाइवा हो, रोपी स्ट्रिंजी, रोपी मतलब धागे की तरह खींचने वाला, स्ट्रिंजी मतलब चिपकने वाला डिस्चार्ज। अब COCCUS CACTI में लेकिन जो कफ होता है वो बहुत ही वायोलेंट कफ होता है, ड्राई म्यूकस म्यूकस डिस्चार्ज होता है और वो इतना डिस्चार्ज खांसी आती है कि लोगों को, बच्चों को वॉमिटिंग भी हो जाती है। और इसमें कुछ, इसमें पिक्यूलियर मॉडलिटीज, इसमें पिक्यूलियर मॉडलिटी देखने को मिलती है आपको। खांसी खांसी और खांसने के साथ और खांसी बढ़ जाती है। नाइट एग्रावेशन बहुत ही पिक्यूलियर सिम्टम है नाइट एग्रावेशन। अब नाइट एग्रावेशन होता है, जैसे ही बच्चा लेटता है, जैसे ही बच्चा लेटता है उसको खांसी आना शुरू हो जाती है। इतनी ज़्यादा खांसी आती है कि बच्चा सो नहीं पाता। यदि सो गया और खांसी आई तो बच्चा उठ जाता है। तो wake wake up from sleep, sleep disturb कर देने वाली खांसी होती है। यदि ये तीन चार पिक्यूलियर सिम्टम आपको मिलते हैं तो COCCUS CACTI never fail. I will give you some example of through the case. I when I was in Mumbai, I ha I have seen a case of uh, 1.5 year 1.5 year old children who came who came with uh, severe pneumonia, severe pneumonia, high grade temperature, उसका रेस्पिरेटरी 70, 76, 76 चल रहा था, जो नॉर्मली बच्चों में 20 से 30 पर मिनट होता है। तो ऐसे केसेस में अब वो कैजुअलिटी में आया, वो हॉस्पिटल मैं हॉस्पिटल में था, वहाँ पे मैंने ये केस देखा था। अब वहाँ पे एलोपैथी और homoeopathy से दोनों से मैनेज किया जा सकता है, किया जाता है। इस तरह के केसेस को पहले रिसीव करने के लिए सबसे पहले हम, हम, हमको सारे पैरामीटर्स मालूम होना चाहिए कि ये केस कैसा है और ये homoeopathy में इसका क्या स्कोप है। पर इस केस को हमारे सर ने देखा था, जो ऑलरेडी पल्मोनोलॉजिस्ट हैं और स्पेशली पीडियाट्रिक, पीडियाट्रिक ग्रुप के बच्चों को देखते हैं वो। तो सर ने पूरा केस डिटेल किया और सर ने, सर सबसे पहले इसमें इम्पोर्टेंट होता है जो चिल्ड्रंस में होता है ऑब्जर्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ऑब्जर्वेशन के थ्रू और जितना भी डाटा मिला उसमें, उस डाटा में यही सारे सिम्टम्स थे COCCUS CACTI के। क्या क्या सिम्टम थे? बच्चों को बहुत ज़्यादा खांसी आना, रेस्पिरेशन रेस्पिरेशन बहुत तेज़ था, इसका मतलब न्यूमोनिया था, तो वो तो पैथो पैथोलॉजिकल सिम्टम वो तो हो गया, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं था। उसके क्या क्या सिम्टम थे? खांसी आना, खांसी खांसते हुए खांसी का बढ़ जाना, नाइट एग्रावेशन, लाइंग एग्रावेशन और खांसी इतनी ज़्यादा आना कि वॉमिटिंग हो जाना, और वॉमिटिंग भी वो ऐसी जो रोपी स्ट्रिंजी और स्टिकी डिस्चार्ज था जिस पे। इस इस बेस पे ऊपर, इस बेस के ऊपर सर ने, अब सर सर को इतना कॉन्फिडेंस था already, they have seen so many cases, that's why he directly started COCCUS CACTI 200। जैसे ही 200 का वन डोज जाता है, दो घंटे बाद उसका रेस्पिरेशन कम हो जाता है और रेस्पिरेशन आ जाता है 54। After 24 four hour his fever down, his respiration become normal and his all parameter become all right. After two days patient become discharge. तो कहने का मतलब COCCUS CACTI यदि ये सारे सिम्टम मिलते हैं आपको, COCCUS CACTI में ये तीन चार पॉइंट्स ही आपको याद रख रखना है, स्पेशली उसके कफ के ऊपर। यदि आपको ऐसा मिलता है तो आप किसी भी तरीके की इमरजेंसी को भी डील कर सकते हैं, किसी भी तरीके से आप इस तरीके के कफ को आप ठीक कर सकते हैं। मैं अपने बच्चे का भी एक केस डिस्क्राइब करता हूँ। कई बार उसको खांसी आना होता है और एक बार इतना ज़्यादा खांसी शुरू हुआ कि उसको बार बार वॉमिटिंग कर देता था। इनिशियली मैंने कुछ मेडिसिन दी और खांसी जैसे ही लेटता था खांसी आना शुरू हो जाती थी और इतना ज़्यादा खांसी को वॉमिटिंग कर देता था और कई बार उसको खांसी सोने के बावजूद भी खांसी आती थी तो वो उठ जाता था और रोने लगता था और ऐसा वॉमिटिंग हो वॉमिटिंग होती थी जो चिपकने वाली होती थी। इस बेस पे मैंने COCCUS CACTI उसको 200 सर से ही मैंने सीखा है COCCUS CACTI मुझे कैसे प्रिस्क्राइब करनी है। COCCUS CACTI जैसे जैसे ही 200 दिया है वो पूरी रात भर बराबर से सो गया। नेक्स्ट डे थोड़ा बहुत खांसी हुआ, थर्ड डे वो एकदम उसका खांसी ठीक हो गया। तो कहने का मतलब ये है कि COCCUS CACTI बहुत बड़ी मेडिसिन है अपने आप में, बहुत सारे फैसेट्स हैं। As other remedy there are so many facets for with the every medicine, but हमको उसका जीनियस मालूम होना चाहिए मेडिसिन का कि हमको वो मेडिसिन कब प्रिस्क्राइब करनी है और कैसे प्रिस्क्राइब करनी है। तो कहने का मतलब ये है कि COCCUS CACTI lesser remed lesser known remedy है, लेसर यूज रेमेडी है, बट आप यदि इसको बराबर से जानते हैं तो इसको बराबर से आप यूज़ कर पाएंगे। Thanks friends, यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। मैं और भी इस तरीके के क्लिनिकल टिप्स के साथ, केस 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 प्रेजेंटेशन के साथ मैं और भी वीडियो आपके लिए अपलोड करता रहूँगा। Thank you.